दोस्तों, एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है अपने Safety Mitr चैनल पे, जहाँ no copy paste, no time waste, लेकिन आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगा बेस्ट। दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो है ऑफिसर। ऑफिसर बोले तो HSE Officer भी होता है, HSE Officer भी होता है, फिर उसके बाद EHS Officer भी होता है, फिर उसके बाद QHSE Officer होता है, फिर QHSSE Officer और last but not least safety Officer की बात करो दोस्तों। दोस्तों फुल फॉर्म तो आपको पता होगा, लेकिन मैं यहाँ फुल फॉर्म बताने नहीं वाला हूँ। मैं यहाँ बताने वाला हूँ कि ये सब क्या सेम है, अगर सेम है तो क्या लॉजिक है, और डिफरेंट है तो इन तीनों में क्या डिफरेंस है, वो एग्जाम्पल के साथ डिटेल में समझाने वाला दोस्तों। तो चलिए शुरू करता हूँ। तो दोस्तों ये देख के आपको क्या मन में आता है, एस आर के, तो मोस्टली लोग समझ जाएंगे मैं शाहरुख खान की बात कर रहा हूँ। अगर शाहरुख खान को अगर मैं खान शाहरुख करूं तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। कुछ लोग शाहरुख को क्या बोलते हैं, किंग ऑफ रोमांस, तो कुछ लोग किंग ऑफ बॉलीवुड बोलते हैं, तो कुछ लोग बादशाह बोलते हैं। लेकिन सेम बंदा अगर काम करने जाए तो क्या कर सकता बंदा? सेम बंदा किसी मूवी में कॉमेडी कर रहा है, सेम बंदा किसी मूवी में इमोशनल सीन भी कर रहा है, सेम बंदा किसी मूवी में फाइटिंग का सीन भी कर रहा है, सेम बंदा किसी मूवी में रोमांस भी कर रहा है, सेम बंदा किसी मूवी में फादर का रोल भी कर रहा है, और सेम बंदा किसी मूवी में फादर के साथ सन का भी रोल अदा कर रहा है। मतलब शाहरुख खान एक ही मूवी में, एक ही इंडस्ट्री में एक पूरे किरदार निभा रहा है सबके। लेकिन बहुत सारी ऐसी मूवी हैं जिसके कॉमेडी के लिए एक अलग एक्टर हो, जैसे जॉनी लीवर हो, किसी इमोशनल सीन करना तो किसी और एक्टर को ले लिया, फाइटिंग सीन करना तो किसी और एक्टर को ले लिया। लेकिन बहुत सारी ऐसी मूवी होती है जिसमें सेम एक्टर पूरे रोल अदा करता है। उसी तरह दोस्तों हमारा HSE Officer का मीन्स क्या होता है दोस्तों, कि जिस किसी कंपनी में बंदा सिर्फ हेल्थ एंड सेफ्टी एनवायरनमेंट की टेक केयर करता है, किसी इंडस्ट्री या किसी कंपनी में health safety and security environment को भी केयर करता है, देखभाल करता है। कोई बंदा इन्वायरमेंट हेल्थ एंड सेफ्टी, जैसे क्या अगर जिस तरह शाहरुख खान की जगह अगर खान शाहरुख कहेंगे तो फर्क नहीं, उसी तरह ई एच एस और एच एस सी हो गया। फिर उसके बाद क्यू एच एस सी, जहां पे क्वालिटी भी वही बंदा देखता है, हेल्थ भी वही बंदा देखता है, सेफ्टी इन्वायरमेंट भी वही बंदा देखता है। फिर उसके बाद किसी इंडस्ट्री, किसी कंपनी में सेम बंदा quality, health, safety and security environment भी देखता है, सेम बंदा उसी, उस इंडस्ट्री में पूरा देखता है। और safety Officer क्या होता है दोस्तों, तो safety Officer का काम जो मिला जुला के जो होता है to minimise the incident, incident को कम करना और जीरो इंसिडेंट को अचीव करना, हासिल करना, पर्याप्त करना। फिर उसके बाद क्या है दोस्तों, ये कैसे अचीव करता है, तो एडवाइजिंग के थ्रू, फिर उसके बाद है मॉनिटरिंग के थ्रू, लोगों पे नजर रख करके, फिर उसके बाद उन लोगों को ट्रेंड करके और लोगों में अवेयरनेस फैला करके। तो I hope दोस्तों आप लोगों का डाउट क्लियर हो गया होगा कि एचएससी से लेकर के safety Officer में क्या डिफरेंस होता है, क्या सिमिलरिटी होता है। अब आगे कंफ्यूज नहीं होंगे दोस्तों। इस तरह की अगर दोस्तों न्यू वीडियो आपको चाहिए और इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए सेफ्टी से रिलेटेड प्रैक्टिकल लाइफ से, तो आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर भी कर सकते हैं। तो कमेंट करके जरूर बताइए दोस्तों वीडियो कैसी लगी। Thank you very much दोस्तों फॉर वॉचिंग।